Hello friends, welcome you all at Bankers Link YouTube channel. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं DEMAT अकाउंट्स के बारे में, जो कि जो DEMAT account हैं वो क्या होते हैं और किस तरह से ये वर्क करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले जो डीमैट का अगर हम फुल फॉर्म देखें, अगर पूरा रूप देखें तो वो होता है डीमटेरियलाइज्ड या डीमटेरियलाइजेशन। तो उसमें जो भी आपकी चीज़ इलेक्ट्रॉनिकली एग्जिस्ट करती है हम उसको बोलते हैं डीमटेरियलाइज्ड, यानी कि वो फिजिकल फॉर्म में नहीं है, वो इलेक्ट्रॉनिकल फॉर्म में है। तो सबसे पहले जो ये फॉर्म है वो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म है, उसी को हम डीमैट या डीमटेरियलाइज बोलते हैं। सबसे पहले जो भी फिजिकल सिक्योरिटीज़ हैं या पेपर सिक्योरिटीज़ हैं उनको अगर हम कन्वर्ट कर दें इलेक्ट्रॉनिकल फॉर्म में तो वो हो जाती हैं आपकी डीमटेरियलाइज्ड, यानी कि जिसको शॉर्ट में बोलते हैं डीमैट। तो इसी का कॉन्सेप्ट को लेकर आज हम बात करने वाले हैं DEMAT account के बारे में। जैसा कि जानते हैं कि शुरुआत में जब कोई भी सिक्योरिटीज़ हमें ख़रीदते थे हम लोग, बॉन्ड्स हों चाहे शेयर्स हों, तो वो फिजिकल फॉर्म में एक सर्टिफिकेट फॉर्म में हमें मिलते थे और फिजिकली उनका सब सेटलमेंट भी होता था। लेकिन कुछ समय पहले डीमैट का कॉन्सेप्ट आया, उसमें जो भी शेयर्स या बॉन्ड्स या म्यूचुअल फंड या इंश्योरेंस पॉलिसी या ETF, exchange travel tradable fund, उनको कन्वर्ट किया गया इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में, डिजिटल फॉर्म में, और उनको जिस अकाउंट में हम स्टोर करते हैं हम उसको बोलते हैं आपका DEMAT account. इस पर्टिकुलर DEMAT account में जो भी आपके शेयर्स या सिक्योरिटीज़ होती हैं उनको जो रिपोजिटरीज़ हैं तो उसमें रखा जाता है। इंडिया में बात करें तो दो रिपोजिटरीज़ हैं जिसको हम जानते हैं एनएसडीएल और सीडीएसएल के नाम से। जो आपकी एनएसडीएल है वो सबसे पुरानी है, जो कि 1996 में स्टार्ट हुई थी। अगर बात करें सीडीएसएल की, वो सेकंड लार्जेस्ट है और जो स्टार्ट हुई थी 1999 में। ये दोनों जो रिपोर्ट रिपोजिटरीज़ हैं इसी में आपके जो भी DEMAT account की सिक्योरिटीज या शेयर्स होते हैं उनको रखा जाता है। जो आपका ब्रोकर होता है या तो वो आपका अकाउंट एनएसडीएल में DEMAT account होल्ड करता है आपके बिहाफ पे, या फिर वो सीडीएसएल में होल्ड करता है आपका demat account. For suppose example के लिए हम समझते हैं कि अगर आपने एचडीएफसी बैंक है दस शेयर खरीदे हैं तो इस केस में क्या होगा, जो आपका ब्रोकर है वो आपके बिहाफ पे जो आपका DEMAT account है, या तो वो एन एस डी एल में होगा या सी सी डी एस एल में होगा, तो उसमें दस शेयरों की आपकी एंट्री करवा देगा, जो कि होता है आपका क्रेडिट। मान लिया कि दस शेयर जो है एच डी एफ सी के, वो आपके एन एस डी एल या सी डी एस एल के DEMAT account में क्रेडिट हो जाएंगे। इसी तरह से जब ये शेयर आप बेचेंगे तो यहाँ से जो दस शेयर हैं आपके वो डेबिट यानी कि निकल जाएंगे। इस तरह से जो भी बैंक अकाउंट की तरह इसमें सिस्टमेटिकली जो भी एंट्री है वो होती जाती हैं और जो भी आपकी सिक्योरिटीज़ हैं वो एन एस डी एल या सी डी एस एल आपके बिहाफ पे उसमें होल्ड करता है और उसका पर्टिकुलर एक रिकॉर्ड बनता जाता है। इसी सबसे जो DEMAT account है वो प्रोसेस होता है और जो ये एन एस डी एल और सी डी एस एल है ये दोनों डिपॉजिटरीज इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। ये पर्टिकुलर DEMAT account है वो आप डिफरेंट ब्रोकर्स के साथ खुलवा सकते हैं और उसमें जो भी आपका के वाई सी है वो सब होगा। उसके बाद आप ये DEMAT account खुलवा सकते हैं। Friends, thanks for watching this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें और साथ ही हमारे Channel को सब्सक्राइब भी करें।